नमस्कार दोस्तों, आप और मैं बखूबी समझ सकते हैं कि यदि किसी करदाता के विरुद्ध आयकर विभाग यानी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट एक इनकम टैक्स डिमांड खड़ी कर दे तो वो व्यक्ति कितना परेशान रहता है, उस व्यक्ति की रात की नींद तक हराम हो जाती है। अब क्वेश्चन आया, इसी से एक सब्जेक्ट मेरे सामने आया, क्या आप आयकर की मोटी डिमांड से परेशान हैं? मैंने बहुत सी बार दोस्तों ऐसा देखा अपने प्रोफेशनल एक्सपीरियंस में कि बहुत से करदाता किसी न किसी वजह से, चाहे उनकी मेल आईडीज प्रॉपरली अपडेटेड नहीं है, चाहे उनका केस प्रॉपरली रिप्रेजेंट नहीं हो पाया एओ के समक्ष, उनके अगेंस्ट में एक मोटी इनकम टैक्स डिमांड खड़ी हो जाती है जो नहीं होनी चाहिए थी अगर सही तरीके से उनका रिप्रेजेंटेशन हो जाता तो। परंतु पीछे जाने का कोई रास्ता नहीं है। अगर एक इनकम टैक्स डिपार्टमेंट खड़ी हो गई तो अब आपको उस मैटर को आगे लेके लड़ना है, आगे लेके रेमेडीज ढूंढनी है। तो आज की इस वीडियो से दोस्तों मैं CA Anoop Bhatia आपके समक्ष हाजिर हूं इस गंभीर एवं इंपॉर्टेंट विषय को लेकर के, और मैं समझता हूं कि बाय द टाइम मैं ये वीडियो समाप्त करूंगा आपके चेहरे पे थोड़ी सी मुस्कान होगी, जो आपकी चिंता की लकीरें हैं वो कुछ हद तक निश्चित रूप से कम होगी। आइए दोस्तों, सबसे पहले एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखता हूं कि what kind of demands are raised by income tax department on assessees, के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जनरली करदाताओं पे किस किस तरह की आयकर डिमांड क्रिएट करता है। एक टैक्स डिमांड यानी इनकम टैक्स रिलेटेड डिमांड, जिसमें इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कह रहा है जी आपका टैक्स और इंटरेस्ट ड्यू है। नाउ यहां पर मैं टैक्स में इनकम टैक्स सरचार्ज एचईसी शामिल कर रहा हूं और इंटरेस्ट अंडर सेक्शन 234 एबीसी भी हो सकता है। इसी प्रकार दोस्तों कई बार जब किसी व्यक्ति के हाथ में कोई इनकम जोड़ी जाती है तो उसकी पेनल्टी भी अंडर सेक्शन 270 ए एक्सेट्रा लेवी होती है, तो पेनल्टी की डिमांड भी किसी करदाता के विरुद्ध, और कई बार पेनल्टी की डिमांड भी अपने आप में एक मोटी डिमांड के रूप में खड़ी होती है। कई बार मैंने देखा कि फॉर्म 26 क्यूबी में लोगों ने प्रॉपरली टीडीएस डिडक्ट नहीं किया या टीडीएस डिडक्ट किया परंतु प्रॉपरली जमा नहीं कराया, या अदरवाइज भी आप टीडीएस डिडक्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं परंतु आपने टीडीएस जमा नहीं कराया तो आपके विरुद्ध एक टीडीएस डिमांड खड़ी हो सकती है। तो पॉइंट क्या है कि the kinds of demand which may be raised by income tax department against an assessee may be in form of income tax, interest, penalty और टीडीएस टीसीएस रिलेटेड डिमांड। तो मान लीजिए एक करदाता के रूप में बहुत से लोग तो मैंने दोस्तों ऐसे भी इनोसेंट पाए जिन्हें ये तक नहीं पता कि उनके अगेंस्ट में एक असेसमेंट हो गया या उनके अगेंस्ट में कोई डिमांड खड़ी है। और कोई भी करदाता जो इस वीडियो को देख रहा है उसको ये तो जरूर चेक करते रहना चाहिए समय समय पर इनकम टैक्स लॉगिन में कि क्या मेरे अगेंस्ट में कोई आयकर की डिमांड ऑलरेडी खड़ी तो नहीं है। तो आपका क्वेश्चन होगा अनूप जी कैसे पता चलाएं? तो मैंने यहाँ पर इनकम टैक्स लॉगिन किया, इनकम टैक्स लॉगिन में दोस्तों पेंडिंग एक्शन में गया और पेंडिंग एक्शन में जाके रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड के टैब पर आपको क्लिक करना है। यहां क्लिक जब आप करेंगे तो।
क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको रिस्पॉन्स टू आउटस्टैंडिंग डिमांड का एक विंडो दिखेगा। अब इसमें देखिएगा फॉर एन एग्जाम्पल कि एक डिमांड रेफरेंस नंबर है, कौन सा असेसमेंट ईयर से असेसमेंट ईयर 21-22 की असेसी के अगेंस्ट डिमांड खड़ी है, डिमांड का अमाउंट कितना है, ये डिमांड किस पर्टिकुलर डेट से क्रिएट हुई है, असेसी पर ये डिमांड नोटिस कब सर्व हो गया है, इसका पेंडिंग स्टेटस अभी क्या है, वो सब आपको यहाँ पर दिखेगा। कौन से सेक्शन की वजह से ये डिमांड खड़ी हुई वो भी यहाँ पर आपको मिलेगा देखने को। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आप चाहें तो इसे पे भी कर सकते हैं, डिमांड को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, और यदि आप डिमांड से डिसएग्री करना चाहते हैं तो सबमिट रिस्पॉन्स भी फाइल कर सकते हैं। परंतु अभी आप केवल डिसएग्री के ऑप्शन पर मत चलिएगा। Mere disagreement does not mean कि आप डिमांड से बच गए। ये भी एक गंभीर विषय है, इस पर मैं आगे चर्चा करूंगा। दोस्तों अब लिए चलता हूं इस महत्वपूर्ण प्रश्न पर कि is there a time limit provided by income tax act 1961 to pay a demand. तो पहली बात तो आप मेरे साथ ये नोट करिए कि इनकम टैक्स की डिमांड किसी भी करदाता पर एक नोटिस ऑफ डिमांड के फॉर्मेट में आती है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट दस्तावेज है जिसको हम डिमांड नोटिस कहते हैं, और ये डिमांड नोटिस दोस्तों under section 156 of income tax act issue किया जाता है। कई बार करदाताओं को सेक्शन 143(1 में इंटीमेशन जारी होती है या टीडीएस की इंटीमेशन जारी होती है, उसे भी सेक्शन 156 के समकक्ष दर्जा दिया गया है। So when any tax, interest, penalty, fine और any other sum is payable in consequence of an order passed under this act, the assessing officer shall serve. बहुत जरूरी है सर कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आप पर डिमांड नोटिस सर्व किया हो। तो कई बार करदाता इस विषय पर भी जीत जाते हैं कि साहब मेरे ऊपर तो डिमांड नोटिस ही सर्व नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों आजकल ईमेल्स के थ्रू जो सर्विंग हो रही है उसको भी सर्विंग माना गया है। तो आप ये नहीं कह सकते कि साहब मुझे मेल तो आई और मेरे एड्रेस पर आपने कोई पर्टिकुलर कम्युनिकेशन नहीं किया। अगर मेल आईडी आपका है और उस पर डिपार्टमेंट ने बाय डिफॉल्ट आपको मेल भेजी है तो ये भी सर्विंग के समतुल्य माना जाएगा। Shall serve upon assessee a notice of demand in the prescribed form specifying sum so payable, यानी आयकर विभाग आपको आपकी डिमांड सेक्शन 156 के डिमांड नोटिस से बताएगा। अब क्या होगा, क्वेश्चन ये था कि क्या कोई टाइम लिमिट है क्या इनकम टैक्स की इस डिमांड को पे करने की। तो यहां मैं आपका रेफरेंस लूंगा सेक्शन 220 ऑफ इनकम टैक्स का। वो ये कहता है any amount otherwise then by way of advance tax specified as payable in a notice of demand. Notice of demand कौन सा दोस्तों, जो 156 में आया था, under section 156 shall be paid, यानी मैंडेटरी फोर्स है सर लॉ का, shall be paid within 30 days of the service of the notice at the place and to the person mentioned in the notice. तो आपको जिस दिन डिमांड नोटिस सर्व हो जाता है दोस्तों, उसके 30 दिन में आपको डिमांड नोटिस का भुगतान कर देना है। मैंडेटरी है ये रिक्वायरमेंट लॉ की। तो आप कहेंगे अनूप जी मैं तो आपसे ये अपेक्षा करके आया था इस वीडियो को देखने कि आप कुछ रिलीफ बताएंगे और आप तो हमें डराने लग गए। मेरा पर्पस दोस्तों आपको डराना नहीं है, मेरा पर्पस आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना है और उसके लिए पहले कॉन्सेप्चुअली समझना जरूरी है कि क्या डिमांड नोटिस का कोई पीरियड होता है। हाँ साहब, 30 days from the date of receipt of demand notice you are supposed to pay. अब इसकी रेमेडी क्या है?
उस पर आगे आपसे चर्चा करूंगा। अभी भी दोस्तों रेमेडी पर आने से पहले दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करता हूं। Are there any consequences for not paying income tax department related demand in time? Yes sir, the assessee is treated to be assessee in default. अगर कोई भी करदाता इनकम टैक्स की डिमांड नहीं पे करता टाइमली तो उसको आयकर विभाग, आयकर एक्ट असेसी इन डिफॉल्ट मानता है, यानी दोषपूर्ण करदाता मानता है। तो इसका कॉन्सिक्वेंस क्या होगा सर? इसका कॉन्सिक्वेंस ये होता है कि अंडर सेक्शन 220 ऐसे करदाता पर जो कि असेसी इन डिफॉल्ट माना गया है 1% इंटरेस्ट पर मंथ का इंटरेस्ट पेएबल बनता है। जैसे 30 दिन तक आप यदि पे करते हैं तो आपको कोई इंटरेस्ट नहीं देना, लेकिन 30 days from date of receipt of demand notice यदि आप फिर भी डिमांड नहीं पे करते तो आपका ब्याज का मीटर 1% का इनकम टैक्स डिपार्टमेंट चालू कर चुका है। एंड और पेनल्टी, और अंडर सेक्शन 221 जितनी आपकी आउटस्टैंडिंग डिमांड है उतने के बराबर पेनल्टी भी आप पर लगाई जा सकती है, परंतु पेनल्टी लगना मैंडेटरी नहीं। पर इंटरेस्ट दोस्तों आप मान के चलिएगा, जैसे ही आप डिमांड डेफर करेंगे पेमेंट के लिए तो आप पर इंटरेस्ट का मीटर ऑटोमेटिकली चालू। फर्दर बात करते हैं, IT department में also initiate recovery proceeding against the assessee. अब ये रिकवरी प्रोसीडिंग बड़ी खतरनाक होती है, बहुत से लोग इसी से परेशान होते हैं। क्या उनका खाता अटैच कर लिया, ठीक है, उनकी कोई एफडी थी वो अटैच कर ली, यहां तक डिपार्टमेंट जा सकता है कि आपने कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी तो उस ट्रांजेक्शन को, चाहे वो गिफ्ट से हुआ हो चाहे सेल डीड के फॉर्मेट में हुआ, उस तक को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट चैलेंज कर सकता है, ऐसे आयकर के प्रावधान है। तो इसको हम लोग कई बार गार्निशी प्रोसीडिंग्स भी बोलते हैं एज अ चार्टर अकाउंटेंट। तो मैं पुनः कहूंगा सर, मेरा पर्पज यहाँ आपको डराना नहीं है, पर आपको एक पर्सपेक्टिव, एक गैमेट मिलना चाहिए कि ओके किस प्रकार इनकम टैक्स डिपार्टमेंट किसी डिमांड को रिकवर करने के लिए किस लेवल तक जा सकता है। तो अब बात करता हूं how to handle the outstanding demand matter और what are the remedies available to an assessee, which is the very very important portion of this video. कि इस वीडियो का बहुत इंपॉर्टेंट विषय है कि कैसे आउटस्टैंडिंग डिमांड के मैटर को हैंडल करना है। तो मैं इस पर विस्तृत चर्चा करने वाला हूं। A tax demand may be on account of an intimation, an assessment order, penalty order under income tax act. जैसा मैंने शुरू में भी कहा था, आजकल 143(1 की इंटीमेशन रिटर्न भरने के बाद जब रिटर्न प्रोसेस होती है, बहुत सी बार मैंने देखा उसमें भी डिमांड जनरेट हो रही है। असेसमेंट ऑर्डर से डिमांड आती है, पेनल्टी से डिमांड आती है, टीडीएस टीसीएस पर हमने डिमांड की बात करी। अब ये रेमेडीज हैं क्या? Million dollar question. Remedies may be in form of filing a rectification request, filing an appeal और फाइलिंग अ स्टे पिटीशन। अब तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बातें। अगर आपको लगता है कि आपके केस में जो डिमांड है वो इसलिए गलत है क्योंकि मिस्टेक अपरेंट फ्रॉम रिकॉर्ड है, जैसे किसी व्यक्ति का असेसमेंट ऑर्डर हुआ As per the ITR filed by the assessee. और फिर भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने 156 के डिमांड नोटिस में उसके 4 लाख की डिमांड निकाल दी, जबकि 4 लाख ऑलरेडी उस व्यक्ति के फॉर्म 26 एस में पेड दिख रहा है। तो ये मैटर दोस्तों अपील का नहीं है, यहाँ आप रेक्टिफिकेशन रिक्वेस्ट अंडर सेक्शन 154 से रिलीफ क्लेम कर सकते हैं। लेकिन ज्यादातर केसेस इस प्रकार के नहीं होते और डिस्प्यूट होता है। तो डिस्प्यूट के केस में करदाता के रूप में आपको अपना ऑप्शन जरूर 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 यूज करना चाहिए, filing an appeal. Okay, appeal के स्टेजेस पर अभी बात करूँगा। तो अगर आप आयकर की डिमांड से संतुष्ट नहीं है तो इनकम टैक्स एक्ट 1961 अंडर सेक्शन 250 आपको appeal before citappeal file करने का एक सुनहरा मौका देता है। मैं इसको बोल रहा हूँ दोस्तों, सुनहरा मौका देता है। यानी घबराने की जगह हमें सबसे पहले ये विचार करना है कि क्या मेरा केस अपील के लिए फिट केस है और मैं वहां जीत सकता हूं। और इस विषय में दोस्तों आपके जो चार्टर अकाउंटेंट है, आपके जो टैक्स कंसल्टेंट है, वो जब आपसे इस केस को डिस्कस करेंगे आपके, तो ज़्यादा अच्छा गाइड कर पाएंगे। इसी प्रकार दोस्तों एक और आपने अपील फाइल कर दी, दूसरी ओर मेरे जैसा व्यक्ति कहेगा कि साहब साथ के साथ एक स्टे पिटीशन और लाइए। स्टे पिटीशन क्या होती है इस पर भी अभी चर्चा कराऊंगा। सीधे सीधे आप ये समझिए कि डिपार्टमेंट को बोलना है कि साहब जब तक मेरी अपील ना डिसाइड हो तब तक आप मेरे मैटर को, आप मेरी डिमांड को अभी परस्यू मत करिए, फॉलो अप मत करिए, इसको रोके रखिए रिकवरी के लिए। जिस दिन मेरी अपील डिसाइड हो उस दिन आप फाइनल स्टेटस के हिसाब से मेरे से डिमांड रिकवर कर लीजिएगा। तो स्टे पिटीशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जिस पर मैं आगे आपसे चर्चा करूँगा। बात कर रहा हूं दोस्तों अपीलेट स्टेजेस आर, कि आपने मेरे से ये तो समझ लिया कि ओके अनूप जी ने कहा है कि हमें अपील फाइल करनी है अगर हम किसी इंटीमेशन की डिमांड से, असेसमेंट की डिमांड से या पेनल्टी की डिमांड से संतुष्ट नहीं है, तो ये अपील होगी किधर? One, the first and foremost appeal which is in most of the cases filed is filed before citappeals. ठीक है, आजकल citappeals का कुछ कार्यभार joint commissioner of income tax appeal और additional commissioner of income tax appeal को भी बांटा है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने, पर आपके लिए अथॉरिटी सीआईटी अपील है, आप ऐसा मान के चलिए। मान लीजिए सीआईटी अपील आपको रिलीफ नहीं देती तो आपको अगला अपीलेट प्लेटफॉर्म मिलेगा itat, income tax appellate tribunal. ये एक बहुत प्रभावी, अ, रिलीफ क्लेम करने का माध्यम है। तो दोस्तों सीआईटी अपील itat तक का मानस तो आपको बना के चलना है। यदि आपके केस में कोई क्वेश्चन ऑफ लॉ है तो आप हाई कोर्ट, और यदि हाई कोर्ट भी आपको फेवर नहीं देता तो आप सुप्रीम कोर्ट लेवल तक भी अपने केस को लेकर के लड़ सकते हैं। तो ये चार अपीलेट स्टेज दोस्तों आपको इनकम टैक्स देता है, इनकम टैक्स लॉ देता है, जो आपको ध्यान रखनी है यदि आप आयकर की मोटी डिमांड से परेशान हैं तो। दोस्तों अब बात करता हूं कि what is stay of demand. Stay of demand क्या होता है? तो देखिए, stay of demand means income tax department will not pursue the payment of outstanding demand on satisfaction of certain condition. कि अगर आप कुछ कंडीशन पूरी कर देते हैं तो आयकर विभाग आपके अगेंस्ट जो डिमांड उन्होंने क्रिएट करी है उसको परस्यू नहीं करेगा, उसको फॉलोअप नहीं करेगा, रुक जाएगा। क्यों रुकेगा, ये बात समझना बहुत जरूरी है। इसकी सबसे पहली फोरमोस्ट रिक्वायरमेंट है कि आप अपील में होने चाहिए, यानी अगर आप citappeals में अपील नहीं फाइल कर रहे तो आप स्टे ऑफ डिमांड जैसी रिक्वायरमेंट जैसी एक एक्सपेक्टेशन डिपार्टमेंट से नहीं कर सकते। तो इसलिए फिर मेरी बात इंपॉर्टेंट हो जाती है कि अपील में जाके रिलीफ क्लेम करना एक बहुत महत्वपूर्ण आवश्यकता है स्टे ऑफ डिमांड लेने के लिए। साथ ही साथ दोस्तों, section 220 of income tax act read with CBDT instruction number 1914 of second of December 1993, further read with CBDT's office memorandum dated 29 फरवरी 2016 and 31 July 2017, they collectively deal with the aspect of stay of demand. ये मैंने क्यों रेफरेंस डाले कि कई लोग बहुत इंक्विजिटिव, इंक्विजिटिविटी रखते हैं और वो जानना चाहते हैं कि अनूप जी बताइए सोर्स क्या है। तो मैंने आपके सामने सोर्स भी रखा है कि इस सोर्स से आप पहुँच सकते हैं अपनी ईगरनेस को शांत करने के लिए कि ओके, क्या इनकम टैक्स लॉ में ऐसे स्पष्ट प्रावधान हैं जिसमें स्टे ऑफ डिमांड दिया जा सकता है? हाँ सर, आपको ये मटेरियल रीड करना होगा जिसके इशारा मैंने यहाँ पे किया है। बात करता हूँ दोस्तों कि who has the power to grant stay of demand. Stay of demand grant करने की पावर किसके पास में है? तो ऑफ कोर्स जिस अथॉरिटी ने ऑर्डर पास किया है, पहली बात, यानी असेसिंग ऑफिसर। ज्यादातर assessment order assessing officer ITO pass करते हैं। तो आप रिलेवेंट अथॉरिटी जिसने आपके केस में ऑर्डर पास किया है, आप उस अथॉरिटी के पास में ही स्टे ऑफ डिमांड की एप्लीकेशन लगाएँगे। मान लीजिए एओ ने आपकी स्टे ऑफ डिमांड की एप्लीकेशन एंटरटेन नहीं करी, तो आप जुरिस्डिक्शन सीआईटी अथवा principal commissioner of income tax को भी एप्लीकेशन कर सकते हैं। ये विषय थोड़ा सा बहुत क्लियर नहीं है कि क्या citappeals के समक्ष भी स्टे ऑफ डिमांड के लिए जा सकते हैं। मेरा पर्सनली मानना है हाँ साहब जा सकते हैं, लेकिन लॉ इस विषय में साइलेंट है। तो आपको जाना सबसे पहले किधर है? एओ के पास। यदि एओ आपको रिलीफ नहीं देता तो सीआईटी पीसीआईटी के पास, यदि वो भी रिलीफ नहीं देते तो आप itat के पास रिलीफ के लिए जा सकते हैं। मान लीजिए itat भी आपको स्टे ऑफ डिमांड नहीं देती तो आप रिट के थ्रू हाई कोर्ट अथवा सुप्रीम कोर्ट के पास एसएलपी के थ्रू भी स्टे ऑफ डिमांड के लिए पहुँच सकते हैं। अब हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जाना जनरली मोटी डिमांड्स, बहुत मोटी डिमांड्स के लिए हो सकता है, पर मुझे उम्मीद है कि आपको नीचे के लेवल्स पे रिलीफ मिलनी चाहिए। पर ये बात जो मैंने यहाँ रखी दोस्तों, ये आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि हमें स्टे ऑफ डिमांड के लिए अप्लाई कहाँ करना है? एओ के पास में अप्लाई करना है। और किस रेफरेंस से करना है? Under section 220 and CBDT's office memorandum which I have just discussed with you in my initial, rather the earlier slide. तो अब बात करता हूं कुछ इलस्ट्रेटिव केसेस की जहां स्टे दिया जा सकता है। तो आप कहेंगे कि अनूप जी अगर मैंने स्टे की एप्लीकेशन लगाई तो जरूरी नहीं है क्या कि एओ स्टे दे? बिल्कुल सर, जरूरी नहीं है। AO will decide based on facts and circumstances of the case कि उसको आपको स्टे देना है नहीं। फिर मैंने बोला एओ यदि स्टे नहीं देता तो देन इन दैट केस, अब आप ऐसे समझिए, एक और आप अपील ऑलरेडी फाइल कर चुके citappeals में, दूसरी ओर मैं कह रहा हूं कि आपको एओ के पास में स्टे की एप्लीकेशन लगानी, यानी दो काम आप पैरेलल कर रहे हैं। पहला, अपील फाइल करना, दूसरा at the same time EO के पास में स्टे पिटीशन लगाना। अब कुछ लोग इस विषय पर कंफ्यूज रहते हैं कि अनूप जी मैंने अपील लगा तो दी, अब स्टे अलग से लगाऊंगा। यस सर, आपको स्टे मेरी ओपिनियन में अलग से लगाना पड़ेगा। अब आपके सामने कुछ केस ऐसे रख रहा हूं उदाहरण के तौर पर जहां आपको स्टे मिलने की संभावना ज्यादा होगी। जैसे if the demand in dispute relates to issues that have been decided in assessee's favor by an appellate authority or court earlier, कि आपका मैटर ऐसा है, आपकी डिमांड ऐसी है जिसमें पहले भी अपीलेट अथॉरिटी या कोर्ट आपको रिलीफ दे करके बैठी है, तो ये एक अच्छा ग्राउंड होता है जहां आपको स्टे मिल सकता है। If the demand in dispute has arisen because the EO has adopted an interpretation of law in respect of which there exists conflicting decisions of one or more high court, तो यदि डिमांड ऐसे मैटर पर है, किसी ऐसी इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ पर है जिसमें विरोधाभासी जजमेंट्स हैं अलग अलग हाई कोर्ट के, तो आपको स्टे मिलने की ज्यादा संभावना है। If the high court having jurisdiction has adopted a contrary interpretation but department has not accepted the judgment, क्या हमने हाई कोर्ट से, मैं राजस्थान में रहता हूं जयपुर में, तो फिर राजस्थान हाई कोर्ट ने असेसी के फेवर में उस विषय पे जजमेंट दे रखा है, लेकिन डिपार्टमेंट उस जजमेंट से एग्री नहीं करके सुप्रीम कोर्ट में अभी अपील में है, तो भी हम ये कह सकते हैं कि सर अभी आप मेरे को for timing stay of demand दीजिए। If there is genuine hardship case, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। What is genuine hardship? That is to do otherwise would cause genuine hardship. यानी अगर आप किसी से सपोज एक करोड़ की डिमांड लेके खड़े हैं, वो व्यक्ति आज की डेट में बेरोजगार है और आप कहते हैं कि साहब एक करोड़ रुपए आप जमा कराइए, या डिमांड का एक रूल है कि साहब बीस परसेंट तो आपको जमा कराना ही है। अब बीस परसेंट भी बीस लाख होता है, वो कह रहा है साहब मेरी तो मंथली इनकम ही पच्चीस हजार है, तो मैं आपको बीस लाख कहां से जमा कराऊंगा। तो अगर पच्चीस हजार रुपये मासिक सैलरी वाले के अगेंस्ट में इतनी बड़ी डिमांड है और वो डिमांड यदि रिकवर कर ली जाए even to the tune of twenty percent, ये ट्वेंटी परसेंट रूल और ध्यान से समझिए दोस्तों कि जो सीबीडीटी ऑफिस मेमोरेंडम है रिसेंट वाले, वो ये कहते हैं कि स्टे ऑफ डिमांड का थंब रूल जो एओ के लिए काम करेगा वो ये होगा कि असेसी को कह दे कि आप बीस परसेंट डिमांड जमा करा दीजिए, बाकी का हम आपको स्टे दे देंगे जब तक आपका मैटर सीआईटी अपील में पेंडिंग है। अब दोस्तों जरूरी नहीं है कि यही कि ये स्टे आपको itat में अपील पेंडिंग होने के लिए मिलेगी। itat की क्योंकि खुद की पावर है स्टे ऑफ डिमांड देने की, तो मान लीजिए आप हार भी गए सीआईटी अपील में, stay of demand for timing अगर टेक्निकली रिलीज भी होता है तो आप itat में भी स्टे ऑफ डिमांड की पिटीशन लगा सकते हैं, पहली बात। दूसरा जो मैं बात यहां कर रहा था, if there is a genuine hardship case, तो आपको स्टे ऑफ डिमांड लगाते समय ये हल्ला मचाना पड़ेगा, अपनी बात रखनी पड़ेगी साहब अगर ये बीस परसेंट भी आपने रिकवर कर लिया तो मैं तो मारा जाऊंगा, तो would you like to kill me that way? This kind of language would be also important. If there is an unreasonably high pitch demand case, very important. High pitch demand क्या होता है सर? किसी व्यक्ति ने पच्चीस लाख के सपोज लोन्स लिए और एओ ने असेसमेंट में बोला 25 लाख किन किन से लिए थे साहब प्रूव करिए, वो असेसी बता नहीं पा रहा। डिपार्टमेंट ने 25 लाख उसकी इनकम में जोड़ दिए। 25 लाख तो बहुत कम अमाउंट बोल रहा हूँ सर, मैंने तो करोड़ों में ऐसे एडिशन होते देखे हैं, तो फिर करोड़ों की टैक्स लायबिलिटी इंटरेस्ट ड्यू हो जाता है। तो असेसी कह रहा है साहब जेन्युइननेस मैंने जो प्रूव करने के लिए एफर्ट करने थे वो कर दिए, सामने वाला कंफर्मेशन नहीं दे रहा तो आप मेरे हाथ में क्यों एडिशन कर रहे हैं। This is an example of high pitch demand. So अगर आपको लगता है कि आपका केस हाई पिच डिमांड का है तो भी आपको स्टे मिलने की संभावनाएं मेरी ओपिनियन में ज्यादा है। दोस्तों जैसा कि शुरू में मैंने कहा था कि हो सकता है by the time I will end this video you will have a smiling face कि चलो अनूप जी आपने मेरी टेंशन कुछ कम करने में तो मदद करी। तो मैं पुनः आपको समराइज करूंगा कि अगर आपके विरुद्ध एक आयकर डिमांड बकाया है तो आपको यदि लगता है कि आपका केस आपके फेवर का है, which you may feel by your own analysis और by way of discussion with your chartered accountant और टैक्स एडवोकेट, तो आप अपील फाइल करने के बारे में विचार करिए। जैसे ही आप अपील फाइल करते हैं सेम टाइम एओ के पास में आप एक स्टे पिटीशन लगा सकते हैं। यदि आप स्टे पिटीशन नहीं लगाते तो एओ अपने रिकवरी प्रोसीडिंग्स को इनिशिएट कर सकता है, तो हमें उसकी रिकवरी प्रोसीडिंग को रोकने के लिए स्टे पिटीशन करनी चाहिए। यदि एओ स्टे पिटीशन को आपके नहीं माने तो आपको उस परिस्थिति में जुरिस्डिक्शन सीआईटी के पास में जाना चाहिए कि साहब एओ ने मेरी बात को समझा नहीं, आप मुझे स्टे दे दीजिए। मान लीजिए सीआईटी भी नहीं देता तो कोई बात नहीं साहब, और आगे बढ़ेंगे, then we'll go to the ITAT. So all this fight is very important for any assessee. मैं ये तो नहीं कहता कि मेरी इस वीडियो से आपकी सारी चिंताएं दूर हो जाएगी, पर मैंने एक दिशा दिखाने का यहाँ पर जो काम किया है, आई होप वो दिशा आपको जरूर कारगर रहेगी। और मैं पुनः आपसे निवेदन करूंगा कि यदि आप डिमांड से असहमत हैं तो अपील अवश्य फाइल करिए। एक बात और, अपील फाइल करने की समयावधि भी 30 दिन होती है बिफोर सीआईटी अपील। तो या तो 30 दिन में डिमांड भुगतान करिए या 30 दिन में अपील में चले जाएं। अगर आप अपील में चले जाते हैं तो आपको स्टे ऑफ डिमांड का एक अच्छा ग्राउंड बनता है। So I hope whatever I have discussed in today's video would be useful to you. Thank you my dear friends for being with me. Wishing you all the best. जय हिंद।